तो हेलो एंड बेलकम बेक दोस्तों स्वागत है आपका टेक्टन यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक है कि आप अपने फोन की स्क्रिन रेकोर्डिंग को मोबाइल फ्रेम के साथ कैसे एडिट कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आप जो वी वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ तो दोस्तों इससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे इंट्रेस्टिंग और इंफरमेटिव वीडियो डालते र लेना है तो हम यहां पर 16-9 वाला जो आस्पेक्ट रिश्यो है इसको स्लेक करेंगे यहां पर और यहां से एक मीडिया फाइल हमें लेना है तो मीडिया फाइल में मैं यहां पर एक डेमो इसक्रीन रेकोर्डिंग मेरे पास अल्वड़ी रेकोर्ड किया हुआ है तो मैं उस स्क्रीन में मोबाइल फ्रेम ले आउट लागा कर दिखा पाएं तो सबसे पहले आपको जाना है यहां पर लेर वाले ओप्षिन में और यहां से मीडिया वाले ओप्षिन पर जाना है तो दोस्तों मीडिया वाले ओप्षिन पर जाने के बार आपको यहां से मोबाइल फ्रेम यहां पर आपको एड़ करनी होगी तो दोस्तों यह फ्रेम आपको कहां मिलेगी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों यहां पर गूगल ड्राइब की एक लिंक डालूंगा वहां से आप इस फ्रेम को जाकर बड़ी ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और इसको यहां पर एडिट किया है तो आप चाहे तो इसको थोड़ा सा एकजस्ट कर सकते हैं परकि दोस्तों बहुत आसान है और आप अपना खुद का भी ऐसे एक लिएउड बना सकते हैं कैसे बनाना है अगर आपको इसके उपर एक डेडिकेटड वीडियो चाहिए तो आप वीड बना देंगे कि कैसे आप अपना एक लिएउड बना सकते हैं बेग्राउंड लियाउड जिसमें कि आप अपने मोबाइल की स्कृन रेकोडिंग को लगा सके हैं और दोस्तों अगर आपको यह वाले लिएउड चीए और और भी बहुत सारे लिएउड में वीडियो के डिस् सब्सक्राइब करें क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे हैं इंट्रेस्टिंग और इंफिमेटिव वीडियो डालते रहते हैं तो थैंक्स अलोट फॉर वर्चिंग आइस थैंक्यू बाबाई